Hey guys, welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, उत्तराखंड के सीएम tirath singh rawat ने अपनी पोस्ट से रिजाइन कर दिया है। उन्होंने इस्तीफा दे दिया है अध्यक्ष jp nadda को, और ये उनका दिल्ली का दौरा था जिसके चलते बुधवार को वो गए थे और उसके बाद उनके वापसी आने का प्लान था देहरादून, लेकिन प्रोग्राम कैंसिल हुआ और उसके बाद सीधे उनकी इस्तीफे की खबर आई, उसके बाद वो देहरादून आए। तो क्या है ये मामला, ये मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से अच्छे तरीके से समझा दिया है, क्यों रिजाइन दिया, क्या संवैधानिक संकट था, क्या कहता है हमारा article एक सौ चौंसठ, क्या कहता है article एक सौ इक्यावन, हमने सारी चीजें आपको बता दी हैं। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप उत्तराखंड का नेक्स्ट सीएम कौन होगा, क्योंकि आपके मन में भी यही क्वेश्चन चल रहा होगा कि अब उत्तराखंड का सीएम कौन होगा, किसको मिलेगी मुख्यमंत्री की कुर्सी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। इससे पहले अगर अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये चार चेहरे हैं जिनमें से किसी को भी सीएम की कुर्सी मिल सकती है। ये चार वो चेहरे हैं जो रेस में सबसे आगे हैं। तो देख लेते हैं क्या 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 है ये चेहरे, कौन कौन है ये और क्यों ये रेस में सबसे आगे हैं। तो उत्तराखंड में अगले साल होने जा रहे हैं विधानसभा चुनाव और उससे पहले ही प्रदेशवासियों को एक बार फिर से नया मुख्यमंत्री मिलने जा रहा है। ये इस सेशन का तीसरा मुख्यमंत्री होगा, क्योंकि पहले त्रिवेंद्र सिंह रावत थे, उसके बाद tirath singh rawat और अब संवैधानिक बाध्यता के चलते सीएम tirath singh rawat ने शुक्रवार को यानी कि आज अपने पद से इस्तीफा दिया और उसके बाद तीसरे सीएम होंगे जो चुने जाएंगे। तो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda को उन्होंने अपना इस्तीफा भेज दिया है। अब बीजेपी नेतृत्व मौजूदा विधायकों में से ही किसी को नया मुख्यमंत्री बना सकता है। इस रेस में राज्य सरकार में मंत्री धन सिंह रावत, बंशीधर भगत, हरक सिंह रावत और सतपाल महाराज जी का नाम सबसे आगे चल रहा है। करीब चार महीने पहले यानी कि दस मार्च दो हज़ार इक्कीस के दिन त्रिवेंद्र सिंह रावत ने सीएम पद से सीएम पद को संभाला था। इनको पौड़ी लोकसभा सीट से सांसद tirath singh rawat को नया मुख्यमंत्री बनाया गया था। नियमों के मुताबिक सीएम पद पर बने रहने के लिए रावत को दस सितंबर से पहले विधानसभा चुनाव जीतना चाहिए था। तो राज्य में विधानसभा की दो सीटें अभी खाली हैं, एक है गंगोत्री और दूसरी है हल्द्वानी, जहां उपचुनाव होना है। अगले साल फरवरी मार्च में ही विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। तो ऐसे में उपचुनाव करवाने का फैसला निर्वाचन आयोग पर निर्भर करता है और इन दोनों में ही यूज हो रहा है हमारा article एक सौ चौंसठ और article एक सौ इक्यावन। article एक सौ चौंसठ कहता है कि अगर कोई मंत्री मुख्यमंत्री का पद लेता है तो उसको राज्य की विधानसभा में या तो उसके पास ऑलरेडी वो राज्य की विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य होना चाहिए, अगर नहीं है तो उसको छह महीने के अंदर विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य बनना होगा। उत्तराखंड में विधान परिषद नहीं है, इसलिए विधानसभा का सदस्य उनको बनना था, जिसका समय दस सितंबर तक था।
तो दस सितंबर तक का समय है, लेकिन ये दस सितंबर तक का समय उपचुनाव जो विधानसभा के चुनाव है उससे पहले एक साल से कम समय है आप, क्योंकि उपचुनाव फरवरी और मार्च में होने वाले हैं। तो एक साल से कम समय, एक साल से पहले चुनाव के एक साल से पहले अगर कोई चुनाव होता है उपचुनाव, तो उसका फैसला होता है निर्वाचन आयोग पर। तो अभी तीन ही चीजें थी, या तो निर्वाचन आयोग अपना फैसला दे दे उपचुनाव हो सकते हैं, उसके बाद उपचुनाव होता और फिर tirath singh rawat को tirath singh rawat को अपनी सीट मिलती, या फिर वो अपनी सीट से हाथ धो बैठते, या तो उनको विधानसभा का सदस्य बना लिया जाता या उनको वो सीट नहीं मिलती। दूसरा होता कि सीएम ही चेंज कर दिया जाए, अब इन्होंने इस्तीफा दे दिया है, सीएम चेंज हो जाएगा। थर्ड होता कि राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाता। तो अब ये सारी चीजें हो चुकी हैं। अब हम देखने वाले हैं कि कौन कौन से सदस्य हैं जो अगले सीएम बन सकते हैं। सबसे पहला नाम है धन सिंह रावत का। मुख्यमंत्री पद की रेस में राज्य सरकार में सबसे आगे नाम है उच्च शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत, स्वतंत्र प्रभार। तो ये नाम पहले भी था जब त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इस्तीफा दिया और अब भी ये नाम सबसे पहले है। रावत श्रीनगर विधानसभा से विधायक हैं। धन सिंह आर एस एस कैडर से हैं और उत्तराखंड बीजेपी में संगठन मंत्री भी रह चुके हैं। सात अक्टूबर उन्नीस सौ इकहत्तर को जन्म हुआ इनका। पौड़ी गढ़वाल के मूल निवासी हैं और डबल एम ए और राजनीति विज्ञान में इन्होंने पी एच डी भी हासिल की है। दूसरा नाम आता है बंशीधर भगत का। उत्तराखंड सरकार में कैबिनेट मंत्री बंशीधर भगत सीएम पद के दावेदारों में शामिल है। कालाढूंगी विधानसभा सीट से विधायक भगत उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में बनी विभिन्न सरकारों से मंत्री रहे हैं। दो हज़ार दो के विधानसभा चुनाव में ये हल्द्वानी सीट से कांग्रेस की डॉक्टर इंदिरा हरदेश से चुनाव हार चुके हैं। इंदिरा हरदेश से कांग्रेस की, ये नाम भी आपको याद होगा। तीसरा है कि हरक सिंह रावत, कोरोना महामारी के चलते ये रो भी पड़े थे। करीब डेढ़ महीने पहले कोरोना महामारी से जुड़ी घटनाओं का जिक्र करते समय कैमरे के सामने रो देने वाले कैबिनेट मंत्री हरक सिंह रावत का नाम भी मुख्यमंत्री पद के दावेदारों में बताया जा रहा है। हरक सिंह रावत के पास इस समय आयुष और आयुष शिक्षा समेत कई महत्वपूर्ण विभाग भी हैं। उत्तराखंड के गठन में सतपाल महाराज का बड़ा रोल है। पर्यटन मंत्री सतपाल महाराज भी सीएम पद के दावेदार बताए जा रहे हैं। सतपाल महाराज ने उत्तराखंड के गठन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ये हमारे पर्यटन मंत्री हैं। एक सांसद और केंद्रीय मंत्री के रूप में इन्होंने तत्काल प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा, आई के गुजराल और पश्चिमी बंगाल के मुख्यमंत्री ज्योति बसु पर उत्तराखंड को अलग राज्य बनाने के लिए दबाव डाला था। इक्कीस मार्च दो हज़ार चौदह को चौदह को ये कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आ गए थे। तो दोस्तों ये चार नाम हैं जो उत्तराखंड के अगले सीएम की चेयर पर आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आपको क्या लगता है, आपकी क्या राय है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मुझे आपकी कमेंट्स का इंतजार रहेगा और मैं आपके रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। इससे पहले अगर अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उत्तराखंड से जुड़ी हर खबर से जुड़ने के लिए, सबसे पहले खबर पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.